नमस्कार विद्ध्याथिमित्रो श्टांडर्ड नाइंट इंगलिस मेडियम मा सब्जक संस्कुरुत नियंदर विद्ध्याथिमित्रो आजे आपड़े चेप्टर नंबर 17 और लेक्चा नंबर 3 विशेवाद करीशु बराबर आपड़े श्लोक्ती बाकी छे तो श्लोक्ती आपड़े पहला पठन करीशु आनू नरो हिताहार विहार सेवी समिक्षकारी विशय आसक्त दाता समा सत्य परह क्षमावाना आपतो सेवी चभवत्य रोगी बराबर अब विद्याथिमित्रो आश्लोक्ती आपड़े पहला अनूवाद करीशु शुक्याव मागेचे तो हित कारक आहार बोजन अने विहार आच्रननू सेवन करनार समझी विचारी ने वर्तनार विशय वाष्नामो अना सक्त विशय आसक्त दाता समसत्य परह डाता प्रत्य समत्वनी भावना राखनार बराबर क्षमावानो आपता सेवी इल्छ सत्य परहन समक्षिल और चाबवत्य रोगी आपता जोनों नी सेवा करनार मानस निरोगी रहे छे मानस के ओ रहे छे निरोगी तो आहार भोजन औने विहार नू आचरण करनार समझी विचालने वर्तनार विशाई नी अंदर अनासक डाता सव प्रत्ते भावना राखनार सत्य परायन ख्षमाख्षिल औने आपत जनोनी सिवा करनार मानस निरोगी रहे छे बरावर जे विद्यार्थिमित्रो आपने इंगलिसमा ट्रांसलेशन करीशू श्लोक नू The man who ate beneficial food practices good behavior act after considering well being disinterested in the object of sensual pleasure who is charitable, truthful, forgiving, equal and who sharus the trust worthy person become free from disease बरावर जे तो विद्यार्थिमित्रो आपने इंगलिसमा ट्रांसलेशन पन जोयू बरावर जे ट्यार पच्छी नो जे पेरेग्राफ छे ए पेरेग्राफ आपड़े समझीशू बराबर अर्थात यो नरह हितस्य आहारस्य विहारस्य च सेवनम करोती बराबर इलेके नर एटलेके मानस यो एटलेके जे मानस हितस्य हितकारी आहारस्य आहार विहारस्य अटलेके विहारनू च सेवनम करोती सेवन करे छे शर्व कार्यक्षमिक्ष करोती बढ़ाबर लेके बदा काम समझी विचारीने करे छे बदा काम सु करे छे समझी विचारीने करे छे विशयोमा एकदम अना सक्त रहे छे यह दानम करोती जे दान करे छे वेवारे समत्व अनेक्षमा भाव आचरे छे आपत जनानम सिवाम करोती आपत जनोनी सिवा करे छे ताद्रश्य नर रोगी अर्थात स्वस्त भावती ते वो मानस रोग रहीत अर्थात स्वस्त रहे छे ते मानस जे छे यह के वो छे तो रोग रहीत छे अर्थात स्वस्त पन रहे छे तो विद्जार्थी मित्रो आ पेरेग्राफ आपड़े गुजराती माइन वनुवाद जोय। अब इंग्लिश माँ ट्रांसलेशन करीशू। बड़ा बचे। विद्जार्थी मित्रो आपड़े आपड़े इंग्लिश माँ ट्रांसलेशन जोय। दरेक विद्जार्थी मित्रो आपड़े इंग्लिश माँ ट्रांसलेशन करीशू। ये पेरेग्राफ नो पण आपड़े इंग्लिश माँ ट्रांसलेशन करीशू। तो दरेक विद्जार्थी मित्रो आपड़े इंग्लिश माँ ट्रांसलेशन जोय। थेंक्यू अबर। प्रांसलेशन करीश।